को शनीदेव से भय लगता है भूल मेरी ही थी जो मैं यहां प्रित्वी लोग पर साहेता मांगने चला आया वो भी तुछ वानक तुमें मैं सामत कही है चंद्रदेव हम जैसे भी है हम अपनी पूरी सामर्थे आगो बस देवी अंजना बस मेरी हिमती भरष्ट हो गई थी कि मैं देव श्री नारत की बातों में आकर उनसे साहेता मांगने चला आया जो स्वयम ही भाई भी थे जिन में मेरी रक्षा करने का सामर्थ ही नहीं है स्मेरू एक बार समेरू के बहार आजाए, चंद्रदेव, विवश कर दूगा मैं उसे, स्वाया मम्रित ला कर देंगे मुझे चंद्रदेव. दशानन लंकेश को कालनेमी का प्रणाम. बोलो कालनेमी क्या सूचना लाए हो? लंकेश, चंद्रदेव अभी अभी सुमेरू से बाहा निकलें, और वो बुद्ध ग्रह की ओर प्रस्थान कर रहे हैं. उत्तम! अत्य उत्तम सर्वत्तम! इसी एक शान की तो प्रतिक्षा थी मझे! मा, मुझे ग्यात है? आपके रिदेव बर क्या बीत रही होगी? चिन चंद्रदेव के लिए आपने व्रत रखा, अन्नचल त्याग दिया और वो ही स्वैम रुष्ट होकर चले गए. ये मेरा दुरभाग्या है पुत्र. मा, आप ऐसा मत कहिए. अनुवान आपको ऐसे नहीं देख सकता. आपका अवरत अवश्य पून होगा. मा, अब आप मुझे जाने की अनुमती दे दीजे. मैं सारी स्थेती संभाल लूँगा. सब ठीक हो जाएगा, मा. नहीं, पुत्र. मैं तुम्हें जाने की अनुमती नहीं दे सकता. मा, क्या आपको अपने पुत्र पर विश्वास नहीं है? ऐसा नहीं है, अनुमान. स्वयम से अधिक मुझे तुम पर विश्वास है, पुत्र. कि तुम्हारा विच्छो नहीं सह सकता. यादि तुम्हें कुछ हो गया अनात, तुम्हें स्वयाम को कभी ख्षामा नहीं करबा। मा, मैं शीगर लोटाऊंगा मा, मुझे कुछ नहीं होगा। नहीं, अब मैं तुम्हें अपनी दृष्टी से दूर नहीं करसा। अन्ना, युम्हें तुम्हें संकेट में पड़ेंगा। किन्तु मा, आपके व्रत का क्या होगा। आप कब तक कुछ नहीं खाएंगी। ना जाने चंद्रदेव कब उधित होंगे। तुम मेरे व्रत की चुंता बत करो, पुत्य। चंद्रदर्शन हो या ना हो, मेरे नेत्रों को तुम्हारे दर्शन होने चार। मा, हनुमान की सारी शक्तियां, हनुमान का जीवन, सब यर्थ है। यदि मैं आपका वच्छिन पून नहीं कर पाया। मा, क्या मैं आपका अच्छा पुत्र नहीं हूँ। मैंने आपको बहुत दुख दिया है, ना मा। बार बार आपको पुत्र विच्छो की पीडा सेहनी पड़ी है। तुम्हें क्या करता, मा? कौन पट्र अपने मा के सुख में आचल से तूर होना चाहेगा। किन्तों मजे परिस्तीती ने बार बार विवश कर दिया था। मा, मैं आपको इस प्रकार दुखी नहीं देख सकता, मा। मा, आप मुझे अशिरवात दीजे। मैं एक अच्छे पुत्र की भाती। आप गवरत पून करना चाहता हूं। आपके अशिरवात की शक्ती नहीं, मुझे हर संकट से बचाया है, मा। चाहता है, मा, आपके अच्छे वाले कि यू ओम जो खता यूत्र की जाएं। चाहता है, मुझे अशिक भाता है, कि अशिक मुझे हूं। अच्छना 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 और अच्छना इस अंसार में कोई असा नहीं दिखाई दे रहा है जो मेरी साहता करने में सक्षमू बुद्ध तो मेरा पुत्र है कहीं उसने भी कौन है ये लंकेश रावा ये यहां क्यों आए चंद्रदेव चंद्रदेव सदैव दमकने वाला आपका मुख आज कांतहिन और निस्तेज क्यों हो गया भैभीत प्रतीत हो रहे हैं आप कहीं शनी देव के कारण अरे हां शनी देव से तो सभी भैभीत रहते हैं केवल मुझे छोड़कर समस्त संसार में केवल माई हूं जिस से शनी देव भैभीत रहते हैं स्मरण है ना आपको चंद्रदेव बंदे बनाया था मैंने उन्हें सायता कर सकता हूं मैं आपके बिना स्वार्थ कोई सायता नहीं करता मुझे शमा करें कर दो का जाएंगे आप सायता मांगें अपने उस निर्वल पुत्र बोद्रदेव की सायता मांगेंगे मैं कहीं भी जाओं किन्तुu मुझे आपकी सायता की आवश्यक्ता नहीं है जाएं आवश्य जाईए किन्तव समरान रहे चंद्रदेव संसार में आपकी सायता करने का सामर्थ मेरे अतरिक्त किसी अन्य में नहीं है और हाँ शनीदेव आपको छोड़ेंगे नहीं पह ये पह ही दिलाएगा मुझे आप वेचे हैं मा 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 उठिये ना मा महराज के स्री प्रणाम रिशीवर प्रणाम रिशीवर ना जाने अंजना को क्या हो गया महराज के स्री बचेन और व्रत के अपरोड रह जाने के आशनका अन्य जलका त्याग इनके कारण ही महराणी अंजना की है दशा हुई इनका उपचार मात ये कही है इनके व्रत के पूर्णा और इसके लिए आवश्यक है कि हन्मान जाकर इस इस्तिती को संभाने और चंदर देव को शनी देव के प्रकौप से बचाएं किन्तों मैं माँ को इस दशा में छोड़के कैसे जा सकता हूं माने मुझे अनुमती भी नहीं दी है पुत्रहनमान मैं देता हूं तुम्हें तुम्हारी मा की ओर से अनुमती जाओ जाके अपनी मा के वजण को पूर्ण करो इवा में संकट को हरकर अपने नाम को सार्थक करो पुत्रहनुमान शनिवेव के आन्षिक द्रिष्टी पाट ने तो आपको चंद्रलोक छड़वा दिया पूर्ण द्रिष्टी पाट से क्या होगा आप चंद्रलोक लौट ही नहीं पाएंगे अनंत काल तक आप इस भ्रमान में भटकते हुए रह जाएंगे चुन रहे ना चंद्रदेव आप भटकते रहेंगे आप इस अनंत भ्रमान में है यह साधारन ओल का पिंडो के भाती है कि सोचिये चंद्रदेव सोचिये एक देवता परजापती दक्ष का जामाता एक साधारन पिंडबन कर रहा जाएगा क्यों एक तुछ शनिदेव के कारण मैं मा से आशिरवाद लिये बिना कैसे जा सकता हूं मा उठिये मा मा उठिये आपका पुद्र हनुमान आपको बुकार रहा है मा अपने नेत्रा को लिये में आपके टफ। मुदधी के लिये आपको लिया आपक्तू मुदधी आपको लिया आपको क्यों आपका क्यों एक तको रहाँ मने लिया क्षने यिया कि अपने आपको समालो पुत्र हनुमान हनुमान चंदर देव और शनीद्यों के मद्भेश से उपजे इस संकट को हरने के पाश्या थी तुम अपनी माता की कि इते विशाद को हरपा हुए कि इन तो मा क्या अशिर्वात की बिना गया तो मैं सफल नहीं हो पाऊंगा मा आखे खोले मा तो आप रक्षा करेंगे मेरी शनी देव से अवश्य अवश्य करूंगा मैं आपकी रक्षा चंद्र देव यदि आप चाहें तो किन्तु आपको भी तो फिर रावन के लिए कुछ करना पड़ेगा ना चंद्र देव कि रावन के अतिरिक्त मुझे कोई अन्य बचा भी नहीं सकता है या सोच रहे हैं चंद्र देव आपको निर्भैक मात्र मैं ही बना सकता हूं उचित है लंकेश यदि आपने मुझे शनी देव की दृष्टी से रक्षित किया तो मैं आपके लिए कुछ भी करने के लिए प्रस्तूत रहूंगा अत्यूत्तं फर्वत्तं वचन दे रहे हैं आप चंद्र देव हाँ लंकेश मैं चंद्र देव वचन देता हूं आपको कि आप जो कहेंगे वो करूंगा मैं अनुमान मा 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 आपका अश्रिवात एवम अनुवट्य प्राप्ट करने के पश्चात मुझे अवश्य सफलता मिलेगी आपका व्रत और वच्चन दोनों पूनों हो जाएंगे चंद्रतेव के दर्शन आपको अवश्य होंगे पूजा का थाल सजित करके रख लीजिए प्रणाम मा प्रणाम पिताश्री प्रणाम नानी मा की आग्या और आशीश लेकर निकले बान कतीश करना दूर चंद्र की उलजन मा के वचन निभाए हनुमन माहा भायन कर भीशन भारी शन्दी त्रिष्टी से स्रेष्टी दुखरी मंगल मूरत का भीजान क्या होगा इसका परणाम ये गाथा माहबली हनुमत की प्रचिकल लीला राम भगत की जै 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 रगुनंदले राम जै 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 माहबली हनुमा बहुत व्याथित है चंद्रदेव सुमेरू से निकलने के पश्चात नाचाने कहां चले गए होंगे वो मुझे शीग्र से शीग्र उन्हें ढूमना होगा जै गंत्रदेव वाचन निभात हो है आप चंद्रलोग जाए और मेरे लिए अमरित कलश ले आईए अमरित कलश? किन्तो लंकेश अमरित कलश तो जेवताओं की धरोवार है यही ना मैं पोच्छता हूँ किन देवताओं का वो देवता जिन्होंने आपकी चिन्ता तक रही की या वो त्रीदेव जिन्होंने आपकी तरफ से मूं खेर दिया चंद्रदेव उन देवताओं के लिए आप अमरित कलश की रक्शा करेंगे कि या सोच रहे हैं चंद्रदेश तानी देव से सुरक्षा चाहिए कि नहीं चाहिए या उन देवताओं के लिए अम्रित कलश की सुरक्षा करनी है आपको जिने आपकी सुरक्षा की चिंता तक नहीं कदाचित आप सत्त ही कह रहे हैं लंकेश जिसे मेरी ही चिंता नहीं तो उसकी चिंता मैं क्यों करूँ जिन्होंने मुझे शनी देप के प्रकोप से बचाने का प्रयत्म तक नहीं किया वो निर्बल देवता क्या रक्षा करेंगे आपकी, आपकी रक्षा केवल मैं लंकेश दशानन रावण कर सकता है, एक बार केवल एक बार, एक बार वो अम्रित कलश मेरे हातों मेती दीजिये चंद्रदेव, आपके चंद्रदेव को बंदी बनाकर आपके चंद्रदों में फेख देगा रावण, आपकी ओर देखना तो दूर, आपके चंद्रदों से भी द्रिष्टी उपर नहीं कर पाएगा वों, आप उचित है लंकेश, आप यहीं ठहरिए, मैं आपके लिए अभी हमरित कलश लेकर आता हूं, हाएगा आता है रहाएगा अभी हमरित कलश लेकर विए जला में आता है आता है यहा जाएगा आता है अंभाएगा आता है, मा को अर्दू की नहीं देख सकता मैं कैसे भी करके मुझे चंद्रदेव को ढूंद कर उनके और शनीदेव के विबात को समाफ्ट करना ही होगा जिससे के शीक रही मा का व्रत पूर्ण हो सके जंद्रदेव या तो जंद्र लोग गहें उनके या चंद्र लोग से उनके बारे में क्या दो सकता है झाल झाल